अब बात करेंगे प्रख्यात कथावाचक पंडित प्रदिप मिश्रा की जिन्हें मद्यप्रदेश के सीहोर में जान से मानने की धंकिए और बदनाम करने का पत्र मिलने का मामला सामने आया है वही जानकारी लगते ही महराश्ट्र से लोकसवसांसर नवनित राना ने केंद्रिय ग्रीह मंतरी अमित शा को पत्र लिग कर कथा वाचक के लिए सुरक्षा की मांग की है कथा वाचक पंडीत प्रदिप मिश्ञा अपनी कथा और रुद्राक्ष महत्सो को ले कर देश और दूनिया में प्रखीयात है उनकी कथाओ में लाको श्रदालू की भीड उमरती है वही कता वाचक प्रदिब मिश्रा के सीहोर इस्थिर कुबरेशोर धाम में रुद्राक्ष लेने और दर्शन करने के लिए रोजाना बड़ी संख्या में श्राधालू पहुचते है कथा वाचक को धमकी भरा पत्र मिलने की सूचना लगते ही शरदालूओं में भी नाराजगी है बताया गया है कि कथा वाचक पंडीत प्रदिप मिश्रा को जान से माननी की धमकी और बदनाम करनी का जो पत्र मिला है उसमें किसी का नाम और मुबाल नंबर नहीं है लोकसाब सदस्य के लिखेंगे गए पत्र का जवाब देते हुए कि इंद्ये गिरिह मंत्री अमिश्वा की ओर से लिखा गया श्रीमती नवनीत रवी राना जी आपका 22 दिसंबर 2023 का पत्र प्राप्त हुआ है जो कथा वाचक पंडीत प्रदिप मिश्रा सीहोर वाली की सुरक्षा से संभंधित है गिरिह मंत्री की ओर से पत्र का दस फरवरी को जवाब दिया गया है धमकी भरे पत्र के मामले में कथा वाचक प्रदिप मिश्रा की कुब्रेशवर धाम समीती के सदस्या समीर शुकुला ने बताया कि लोकसाबा सदस्या को जानकारी लगी तो उन्होंने केंद्री ग्रीह मंत्रय मिश्या से सुरक्षा की मांग की है इसे पहले भी अमरावती में धमकी भरी छिट्टी मिली थी अब एक बाव फिर छिट्टी मिली है वही मामले को लेकर स्पी मयंग अवस्थी ने बताया कि इस तरह की जानकारी यहाँ पर नहीं दी गई है बाहर का मामला है आपको बता दे कि भोपाल पुलिस मुख्याले से प्रदिप मिश्रा जी को सुरक्षा पहले से ही मिली हुई है